आल्राइट गाइज मैं हो निष्ठा आपकी फ्रेंड टेक्नोलोजिस्ट और गाइड तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं उन गैजट्स और एक्सेसरीज की जो आपके वर्थ फ्रम होम के एक्सपीरियंस को और बढ़िया करते हैं साथी ये वीडियो बहुत ही एक्साइटिंग होने वाला है आप लोगों के लिए भी क्योंकि हम देने वाले हैं किनी तीन लख्यू बिनर्स को फिलिप्स के एरफोन्स और इस कॉंटेस्ट में पाटिस्पेट करने के लिए क्या करना है ये मैं बताऊंगी वीडियो में आगे पर जब से एक कोड़ो आया है ना जाने कहां गए वोदिन एंवेड जोक सपाथ इस कोड़ो ना ताइम में हम सब काफी टाइम से घर से काम कर रहे हैं काश इसकी भी सालरी मिलती अश्यू पर हम बात कर रहे है उन लोगों के जो घर से काम कर रहे है especially इनका क्या करें इनकी भक्ति तो खतम नहीं हो रही तो हाँ जादतर आईटी कमपनीज अभी अपने एंप्लोईज को work from home ही करा रही हैं क्यूंकि इनके ऐसा बोलने से तो कोरोना जाने वाला तो है नहीं तब तक let's do the setup for work from home तो चलिए इसमें सबसे first and foremost आता है ergonomics जिसका हम घर पे बिल्कुल भी ध्यान नहीं रख पाते हैं जैसे कि आपका sitting posture ये आपको कमर, गर्दन, कंधे के दर्द से बचाते हैं अगर आप एक अच्छा sitting posture maintain करते हैं जैसे कि आप अपनी कमर को सीधा रखिए, आखों का जो एंगल है वो screen के एकड़म बराबर होना चाहिए वगेरा वगेरा इनी सब standards को follow करने के लिए सबसे पहली चीज है comfortable chair with armrest जैसे कि आपकी peat और हाथों को support मेले और साथी साथ अपनी chair की height अपने table के हिसाब से भी adjust कर सकें इसकी range start होती है चार या पाँच हजार से चलिए कोई बात नहीं अगर आप इतने budget की chair को afford नहीं कर सकते हैं तो भी आपको use करना चाहिए एक back support cushion यह आपको लंबे समय तक किसी exertion से बचाता है और सीधा बैरतने में आपकी cover को सीधा रखने में काफी help करता है यह आपको 500 से 700 रुपे तक किसी भी online platform पर मिल जाएगा आप इसे नीचे दियोए link से भी order कर सकते हैं तो दूसरा accessory हमारी list में आता है gel mouse pad जी हाँ अगर आप mouse से ऐसे काम करते हैं काफी देर तक तो आपकी wrist में यहाँ जरूर pain हो सकता है तो इस से बचने के लिए आप इस mouse pad को जरूर use करिए ताकि आपकी wrist को support मिल सके काम करते हुए और हमारे ही सबसे यह आपको 800 से 1000 रुपे तक में मिल जाएगा अगर मेरी बात मानेंगे तो Amazon से आप यह खरीद सकते हैं आराम से link मेंने description box में already दे दिया है तीसरी और काफी जरूरी चीज है elbow support अगर आपकी chair में कोई elbow support नहीं है या फिर उसका level जो है वो आपकी elbow के हिसाब से नहीं है तो आप यह elbow support order भी कर सकते हैं और इसे अराम से अपनी chair के साथ use कर सकते हैं जिससे कि आपको sitting काफी comfortable हो जाएगी तो इन सब budget options के साथ आप अपने work from home को comfortable बना सकते हैं पट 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 आपको काहम तो खुधी करना होगा और sitting भी खुधी देनी पड़ेगी unless you are smart like him चली हम बात करते हैं उन gadgets या accessories की जो generally हम सब के पस रहती है but they need to be changed क्योंकि पहले हम थोड़े बहुत समय के लिए घर से काम करते थे पर अब तो इस list में सबसे पहले आता है Bluetooth, Mouse and Keyboard ये दोनों ना सिर्फ आपको wire cluttering से बचाते हैं पर definitely आपके काम को भी ज़ादा efficient कर देते हैं Keyboard लेते वक्त एक बात का ध्याम जरूर रखे कि उसके साथ wrist wrist है या नहीं अगर है तो आप इसे अलग से भी purchase कर सकते हैं यारि कि आपके wrist में होने वाले pain को ये रोकता है और आपको लंबे समय तक काम करने में support करता है हमने अपनी recommendation नीचे description box में दे दी है आप ज़रूर उसे check out कर सकते हैं और next हमारे list में आता है एक laptop stand अगर आप timble के अलावा कहीं और बैठ कर काम कर रहे हों तो इसकी ज़रूरत आपको definitely पड़ेगी ये काफी सारे variants में आता है wooden आता है, metallic frame आता है with fan आता है, without fan आता है जो आपकी laptop को overheating से भी बचाता है साथ ही आप इसको USB में plug कर सकते हैं इसको fan को on करने के लिए मेरी तरफ से मैं recommend करूँगी Potronix का laptop stand ये काफी comfortable है इसकी जो height है वो काफी adjustable है आप अपने हिसाब से height adjust कर सकते हैं इसमें fan भी आपको मिल जाता है जो आपकी laptop को overheating से बचाता है साथ ही आपके हाथ को support करने के लिए यहाँ pad भी दिया गया है ताकि आप mouse पर आराम से काम कर सकते हैं तो this is definitely a must have accessory if you are working from home अगला नमबर आता है noise cancelling headphones का तो अगर आप घर से office की कोई call ले रहे हैं या फिर आप एक music lover है तो बैफिनिले recommend करूंगी Sony के headphones आपके लिए इससे आप ना केवल background में अगर कोई noise है उसको यह cancel कर देगा आप नहीं सुन पाएंगी clearly आप अपनी call पे concentrate कर सकते हैं आपको बिल्कुल भी distract नहीं होगा साथी साथ आप अपने music या कोई meeting attend कर रहे हैं तो उसको भी enjoy कर सकते हैं headphones के साथ साथ आप यूज कर सकते हैं कोई भी true wireless जी हाँ TWS बहुत सारी companies ने affordable ranges में TWS लाँच की हैं अभी हाली में तो आराम से आप इन TWS इसको यूज करके active noise cancelling का मज़ा ले सकते हैं clear call quality इन में मिलती है काफी जादा charging time इन में हो जाता है आप काफी लंबे समय तक एक charge के बाद इने use कर सकते हैं touch control रहता है और इन सबकी Bluetooth range भी काफी अच्छी है next हमारी इस list में आता है extension board आपको work from home करते हुए काफी सारे electronic gadgets की जरुवत पढ़ी है जैसे की कोई mobile, laptop, wifi router वगेरा वगेरा और इन सबको charge करने के लिए आपको definitely लगेगा एक extension board इससे आप अपने सारे electronics एक साथ charge कर सकते हैं और इसको select करते वक search protection का जरूर ध्यान में रखें अगर आपके profile में बहुत जदा meetings अटेंड करनी रहती है या फिर आप एक online classes लेते हैं तो इसके लिए आपको जरूर काम में आएगा एक HD webcam जी हाँ और HD webcam को use करने के साथ ही दो चीजों का जरूर ध्यान में रखें नमबर वान कि जो light है आपके face पर डारेक्ट पढ़नी चाहिए नमबर टू आपका जो background है वो clear होना चाहिए clutter free होना चाहिए तो इससे पहले कि आप HD webcam में इन्वेस्ट करें इन दो चीजों को जरूर सुधार लीचे इसमें मैं आपको recommend करूँगी Logitech C270 HD webcam इसका screen काफी wide है और हाँ अगर आपका existing webcam अच्छे से काम कर रहा है तो आप सिर्फ एक noise cancelling mic भी purchase कर सकते है And now it's time for some tips for work from home Always set up an office like space जी हाँ ये बहुत जरूरी है बट इसका मतलब ये नहीं कि आप घर पे पूरी company set कर लें It simply means having essentials in place जिससे आपका काम बार बार interrupt ना हो Time your breaks Yes, it is advisable to time yourself when on a break It will help you to be in discipline इसके लिए आप कुछ apps भी यूज कर सकते हैं जैसे की time out for Mac, smart break or Windows Video call etiquette Following video call etiquettes is the most essential part of working from home तो हम ये शांस सुबे अच्छे से तयार हो का काम शुरू करें क्या पता कब आपका बहुस आपको video call के लिए बोल दे साथ ही ये भी ध्यान रखें कि आपका mic और camera सही से काम कर रहे हूं Always prepare a task list in the morning और उसको update करते रहें इसके लिए आप whiteboard या to-do list type की apps भी उस कर सकते हैं Make sure that you have a steady internet connection and uninterrupted power supply And finally, अगर आपको swear back एक हो रहा है तो आप अपना sitting posture भी सही रखें तो ये थी मेरी तरफ से कुछ gadgets, accessories और tips आपके work from home को बहतर करने में चलिए बात करते हैं हमारे giveaway contest की इसके लिए आपको हमारे YouTube channel Gadgets Unfold को subscribe करना है साथ ही हमें Instagram या Facebook पर आपको follow करना है साथ ही हमें comments में बताना है कि आपके हिसाब से work from home अच्छा है या नहीं और क्यों ये contest चलेगा next 15 दिनों तक और उसके बाद हम बताएंगे 3 lucky winners जिने मिलेंगे Philips के earphones तो जल्दी से अपने जवाब comment कर दीजे अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे like ज़रूर कीजे साथ ही हमारे चैनल पर पहली बार आया है तो इसको subscribe करना न भूले और bell icon भी प्रेस करें ताकि आपको notifications मिलते रहें जब भी हम new video upload करें तो अभी तक के लिए इतना ही कबते रहेंगे आपके लिए gadgets को unfold take care and bye bye